उत्तर प्रदेश के बत्तीसवें मुख्यमंत्री के रूप में 19 मार्च 2017 को गोरखनाथ मठ के महंत योगी आदित्यनाथ ने यूपी की सत्ता संभाली थी। तब किसी ने यह नहीं सोचा था कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यूपी में सबसे अधिक समय तक मुख्यमंत्री बने रहने का रिकॉर्ड बनाएँगे। बुधवार को जब सुबह का सूरज निकला तो योगी आदित्यनाथ ने यूपी के मुख्यमंत्री पद पर सबसे ज़्यादा समय रहने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। बता दें कि अभी तक यूपी में लगातार पाँच वर्ष यानी 345 दिन मुख्यमंत्री के पद पर कार्य करने का रिकॉर्ड कांग्रेस के मुख्यमंत्री डॉक्टर संपूर्णानंद के नाम पर था। आज़ाद भारत में पंडित गोविंद बल्लभ पटेल के बाद डॉक्टर संपूर्णानंद यूपी के मुख्यमंत्री बने थे। उन्होंने 28 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को यूपी के मुख्यमंत्री पद का संभाला था और 7 दिसंबर 1960 तक यूपी के मुख्यमंत्री रहे। उसके बाद यूपी में मुख्यमंत्री की कुर्सी पर स्वर्गीय नारायण तिवारी सहित क्षेत्रीय पार्टियों के दिग्गज नेता जैसे स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह, स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव, मायावती और अखिलेश यादव यूपी के सीएम बने, लेकिन वह योगी आदित्यनाथ जैसा रिकॉर्ड नहीं बना सके। सीएम योगी अब यूपी में भाजपा के सबसे अधिक समय तक मुख्यमंत्री के पद कार्य करने वाले नेता हो गए हैं। इससे पहले कल्याण सिंह, रामप्रकाश गुप्ता और राजनाथ सिंह यूपी के सीएम रहे हैं। इनमें से कोई भी पाँच साल तक यूपी का मुख्यमंत्री नहीं रहा, जबकि योगी आदित्यनाथ ने न सिर्फ़ पाँच साल मुख्यमंत्री के पद पर रहे, बल्कि उनके नेतृत्व में प्रदेश में फिर से भाजपा की सरकार बनी और फिर से यूपी के सीएम बने। उनसे पहले नारायण तिवारी थे, जिनके नेतृत्व में प्रदेश में कांग्रेस पार्टी को दोबारा सत्ता मिली थी। गत 25 मार्च 2022 को जब योगी ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी तो उन्होंने नारायण दत्त तिवारी का सैंतीस साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ा था। इसके बाद बुधवार को सीएम योगी ने तिरसठ साल के चलते आ रहे रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यूपी में सबसे अधिक समय तक लगातार सत्ता पर काबिज रहते हुए सरकार चलाने का रिकॉर्ड ही नहीं बनाया, बल्कि उन्होंने वर्षों से चले आ रहे कई मिथक भी तोड़े हैं। यूपी में पहले यह कहा जाता था कि जो सीएम नोएडा जाता है उसकी कुर्सी चली जाती है। इस डर से यूपी का मुख्यमंत्री नोएडा नहीं जाता था। योगी सीएम बनने के बाद लगभग छह वर्ष में 25 बार से ज्यादा नोएडा गए हैं और इसके बावजूद भी उन्होंने दोबारा सीएम पद की शपथ ली। इसके साथ ही उन्होंने नेतृत्व में भाजपा दो तिहाई से ज्यादा बहुमत बाने, पाने वाली पार्टी बनी है। योगी के चेहरे पर 2022 के विधानसभा चुनाव में उतरी पार्टी 255 सीटें जीतने में सफल रही। इससे वहीं 2017 में बीजेपी को 312 सीटें प्राप्त हुई थी। इसी तरह बीजेपी यूपी में पहली बार पार्टी बनी है, जिसे दो तिहाई से ज्यादा बहुमत मिला है।